हेलो स्ट्रेंग्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे टाइप्स ओफ फंक्शन्स की, ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहले आइडेंटिटी फंक्शन बार बार यह पूछा जाएगा कि बताइए आइडेंटिटी फंक्शन है या कोई और भी फंक्शन है, वन वन उन्टू है या नहीं, तो मैं साथ के साथ आपको यह बताता चलूँगा कि यह वन वन है या नहीं है, उन्टू है या नहीं है, और अगर है तो क्यों नहीं तो क् करते हैं तो यह function शकल सूरत में कुछ ऐसा देखता है f of x is equals to x यह knowledge आपको पहले से होनी चाहिए कि आप जो function के अंदर डालते हैं वोसे x यानि input यानि x और जो निकलते हैं वो output यानि y यानि output जो डालते हैं वो input जो निकलते हैं वो output input यानि values of x, output यानि values of y खेर, तो यहाँ पर identity, identity function क्या कह रहा है कि मेरे अंदर जो भी डालोगे वो बिना identity कोई as it is बहार निकल के आ जाएगा, यह identity function है, यानि अगर आप 1 डालोगे तो value क्याएगी, output की, 1 आईगी यानि input x अगर 1 है तो y यानि output हमारा 1 है एक छोट इसी टेबल बना लेते हैं graph बनाने के लिए x और y x 0 तो y भी 0 जो आएगा वही जाएगा x minus 1 तो y minus 1, x 1 तो y 1, graph plot करते हैं जैसे हम graph plot कर रहे हैं देखेगा द्यान सान, देखेगा, सुनिएगा जरा यह हमारी x-axis, यह हमारी y-axis यह हमारा origin टिक 1, 2 1, 2 उतने से काम हो जाएगा 1, 2 1, 2 टिक अब x 0, y 0 0, 0 कहा में लेगा origin हो जाएगा भी वो तो हमारा minus 1, minus 1 x हमारा minus 1 और y भी हमारा minus 1 टिक minus 2, minus 2 टिक 1, 1 2, 2 यह कुछ ऐसा बन जाएगा कुछ ऐसा बन जाएगा बिल्कुल straight line हो जाएगी बिल्कुल straight line हो जाएगी तो यह हमारा identity function का graph है ठीक है चलिए यह इसके उपर अगर हम इस line को ध्यान से देखें तो यह identity function की line है यानि यह f of x is equals to x की line है और f of x हमेशा होता है y तो यह कौन सी line है यह y is equals to x की line है ठीक है जी चलिए यह y is equals to x की line है अच्छा अब देखते हैं यह one one है या नहीं सबसे पहले check करते हैं one one ठीक अच्छा function का nature है function कह रहा है कि जो आएगा वही मैं निकाल के perfect दूँगा तो one आएगा तो one पे क्या effect देगा one two पे two minus one पे minus one 0.1 पे 0.1 तो जो आएगा वही चला जाएगा ठीक है तो यह साफ बता रहा है कि input आॉटपुट input आॉटपुट और हर एक input का different output वह बता रहा है क्योंकि क्योंकि यहाँ पर जो input है उसका output भही है ठीक तो यह साफ इस بात को दर्शा रहा है डिपिक्ट कर रहा है इस बात को कि यह one one function है तो आप लिख दीजेगा कि यह one one है ठीक क्योंकि यहाँ पर हर एक प्रिमेज की एक different image ही आ रही है अब चेक करते हैं यह on to है या नहीं और आप graph की मदद से भी देख सकते हैं one one को आप graph की मदद से भी देख सकते हैं एक नट रुके का ज़रा हां देखिया जीरो पे जीरो प्रिमेज की एक अलग image आ रही है प्रिमेज तो एक सेक्सेस पर मिलेगी ना तो हर एक प्रिमेज की एक अलग image नज़र आ रही है आपको एक अलग image नज़र आ रही है बात करते हैं on to की on to होता है हमारा हाउसफुल है यानि हाउसफुल है यानि देखिये x यानि input y यानि output अगर हर एक output भरा हुआ है तो वो हाउसफुल है तो पहले तो आप graph से देख लीजे हर एक output भरा है यानि हर एक y की value आ रही है तो और देखिये y की value आ रही है हर एक y की value आ रही है रही हर एक y की value आ रही है आप देख तरहे है तो आपकी जो y axis है वो उपड़ से नीचे तक और नीचे तक और हर एक y की value आनी आनी है तो graph यह दूर से बता देगा कि यह on to है अगर आप manual इस बात को चेक करना चाहते है ना दिमाग में रखने के लिए तो आप on to तब कहलाएगा जब कोई भी seat जो है वो खाली ना हो बैए कोई मेरे से पूशन लगा यह बता यह भी 100 नमबर की seat जो है वो तो खाली पड़ी है नहीं खाली नहीं पड़ी क्योंकि 100 नमबर की seat पर कौन बैठा है 100 नमबर का अदमी function कहा रहा है जो आएगा वही नि मेश भरी होई है तो यह function on to है यह one one भी है यह on to भी है कोई पूशता है whether the given identity function is one one yes on to yes one one on to यानी byjective yes यह byjective भी है